भारत-Pakistan के बीच चल रहा तनाव फिलहाल शांत नहीं हुआ है। सीमा पार से लगातार सीज़फायर का उल्लंघन किया जा रहा है और भारतीय सेना भी पाक की इन हरकतों का मुंह तोड़ जवाब दे रही है। मगर इन सब के बीच पाकिस्तानी प्रधानमंत्री नवाज शरीफ और पाक सेनाध्यक्ष राहिल शरीफ ने भारतीय सीमा के पास पहुंचकर पाकिस्तानी सेना की युद्ध की तैयारियों का जायजा लिया। जानकारी के अनुसार राजस्थान के श्रीगंगानगर और बीकानेर सीमा के ठीक सामने खैरपुर तमेवाली की फायरिंग रेंज में पाकिस्तानी आर्मी और एयरफोर्स का युद्धाभ्यास देखा गया। इस मौके पर प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने एक बार फिर भारत के खिलाफ जहर उगला। नवाज शरीफ ने कश्मीर में भारत को फेल करार देते हुए कहा कि पाकिस्तानी सेना भारत को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। सैन्य अभ्यास पर नवाज ने कहा कि सैन्य अभ्यास ने साबित किया है कि Pakistan अपने दुश्मनों के किसी भी लालसापूर्ण और लापरवाही वाले कदम का मुकाबला करने के लिए तैयार है। ये अभ्यास से राष्ट्रीय सुरक्षा पर किसी भी खतरे का जवाब देने के लिए हमारे सशस्त्र बलों की तैयारियों को झलकाते हैं। वहीं राहिल शरीफ ने दावा किया कि उनकी सेना ने पिछले डेढ़ महीनों में 40 से 45 भारतीय जवानों को मार गिराया। पाक ने इस सैन्य अभ्यास में जे एफ सेवनटीन थंडर लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर गनशिप और अल खालिद टैंकों ने जमीन पर निर्धारित लक्ष्यों पर निशाना साधा। जानकारी के मुताबिक पाकिस्तानी सेना का भारतीय सीमा पर जमावड़े के बाद भारतीय सेना भी इन इलाकों में पूरी मुस्तैदी के साथ नजर बनाए हुए हैं। सर्जिकल स्ट्राइक से बौखलाया Pakistan लगातार सीमा पार से तरह-तरह की गतिविधियों को अंजाम दे रहा है और इसी को देखते हुए भारतीय सेना ने भी अपनी सीमा पर चौकसी बढ़ा दी है। देखते रहिए DB Live.